गोलमाल अगेन अजय देवगन के करियर की साती इसे फिल्म है जो 100 करोड क्लब में शामिल हुई है समभावे की 200 करोड क्लब में भी इस फिल्म को इंटरी मिल जाए आई ये बात करते हैं अजय देवगन की टॉप 10 बॉक्स ओफिस क्रोसर्स की यानि भारत में कलेक्शन करने वाली उनकी टॉप 10 फिल्मों की अजय देवगन के करियर की बहतरिन फिल्मों में से एक टीमी पर ये फिल्म खूब देखी गई लेकिन बॉक्स ओफिस पर इसकी सफलता औसत से भी कम रही 100 क्रोड का अकड़ा भी ये छू नहीं पाई बजरंगी भाईजान और बाहु बली के ठीक बाद ये फिल्म रिलीज हुई और इन दो ब्लॉक्बस्टर्स फिल्मों का सामना ठीक से नहीं कर पाई अजय देवगन की ये फिल्म फ्लॉप रही थी उम्मीद 100 क्रोड के कलेक्शन की थी लेकिन फिल्म खास पसंद नहीं की गई और खाटे का सोदा साबित हुई नमबर आठ राजनीती बॉक्स ओफिस कलेक्शन 93 क्रोड रुपे 2010 में रिलीज हुई इस फिल्म ने तब 93 क्रोड रुपे का कलेक्शन किया था जो आज के दोर में 125 क्रोड या इससे भी जादा का होता है फिल्म को बॉक्स ओफिस पर सफलता मिली थी नमबर 7 सिंगम बॉक्स ओफिस कलेक्शन 100 क्रोड रुपे सिंगम बनकर अजय देवगन ने जोरदार दहार लगई और उनकी अदाब दर्शकों को खुट पसंद आई इस फिल्म को टीवी पर भी खुट देखा गया यह फिल्म सुपर हिट रही थी नमबर 6 शिवाए बॉक्स ओफिस कलेक्शन 100.35 करोड रुपे अजय देवगन के करियर की महत्वा कांक्शित फिल्मों में से एक इसका निर्देशन भी उन्होंने खुट किया था बड़ा बजट फिल्म को ले डुबा और फिल्म को असफलता का मुह देखना पड़ा नमबर 5 बोल बच्चन बॉक्स ओफिस कलेक्शन 102 करोड रुपीज रोई चेटी और अजय की जोडी की एक और सफल फिल्म फिल्म ने धीमेधी में चलते हुए 100 करोड का अकड़ा छुआ अजय की करियर की एक और हिट फिल्म सनाफ सरदार बॉक्स ओफिस कलेक्शन 105.03 करोड रुपीज अजय की इस फिल्म के सामने शाहरुक खान की जब तक हैजान रिलीज हुई थी दोनों ही फिल्मों का बिजनस प्रभावित हुआ लेकिन अजय की फिल्म ने शांदार तरीके से बॉक्स ओफिस पर मुकाबला किया गोलमाल तीन बॉक्स ओफिस कलेक्शन 107 करोड रुपीज गोलमाल तीन ने बॉक्स ओफिस पर बहतरिन प्रदर्शन किया और सुपर हिट रही गोलमाल सिरीज में कभी भी अजय को असफलता का मुँ नहीं देखना पड़ा सिंगम से भी जोरदा सफलता सिंगम रिटन्स को मिली हलाकि इसमें सिंगम जैसा दम नहीं था लेकिन सिंगम ब्रेंड का पूरा फायदा फिल्म को मिला और यह सुपर हिट रही गोलमाल अगेन बॉक्स ओफिस कलेक्शन 11 दिनों में 111.86 करोड रुपै सिंगम रिटन्स से बड़ी हिट देने के लिए अजै को तीन वर्ष इंतजार करना पड़ा गोलमाल अगेन उनके करियर की सबसे ज़्यादा कलेक्शन करने वाली बॉक्स ओफिस ग्रॉसर बनी इस फिल्म ने सिंगम रिटन्स का लाइफ टाइम कलेक्शन बहुत जल्दी पार कर लिया और सूपर हिट का खिताब इसे मिल गया है